हेलो दोस्तों, welcome to constance mind. मैं हूं दीपक एंड lucknow University से सीटों की अपडेट नहीं आ रही है, इसको लेकर बहुत सारे छात्र परेशान हैं। और कुछ दिन पहले हर एक न्यूज़पेपर में ये नोटिफिकेशन भी देखा गया था कि lucknow University में एडमिशन 2022-23 के पीएचडी के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। एंड पोर्टल पर हमने फिर चेक भी किया, जैसे कि आप लोग भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर एडमिशन पोर्टल में आपको पीएचडी प्रोग्राम सेक्शन में एडमिशन सेशन 2022-23 में जब आप जाएंगे तो यहाँ पर ये online application form for PhD program 2022-23 का ये दिखेगा। ठीक है, यहीं से आपको एप्लीकेशन वगैरह करना है। फ़ी डिटेल्स दी गई थी और सारा कुछ चीज़ें जो एलिजिबिलिटी कंडीशन वगैरह होती है, रिजर्वेशन होता है और एग्जेम्पशन होता है, एडमिशन प्रोसीजर होता है, ये सब चीज़ें यहाँ पर कहा गया था कि आप इसके ऑर्डिनेंस से देखें। जो lucknow University का लेटेस्ट 2020 का ऑर्डिनेंस है वो हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर दिया भी था और लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस भी किया था। तो अब इन्होंने ये तो कह दिया, लेकिन सीटों की डिटेल्स एंड एप्लीकेशन की लास्ट डेट क्या है, ऐसा कुछ चीज़ कहीं एक भी नोटिफिकेशन निकाल कर नहीं बताया गया। मतलब यूनिवर्सिटी के पोर्टल पर ऑफिशियल में एक भी नोटिफिकेशन नहीं था। जो भी एप्लीकेशन के बारे में पब्लिक डोमेन में चीज़ें आई वो न्यूज़पेपर से ही आई। ठीक है, और कौन-कौन से न्यूज़पेपर थे उनकी भी जिम्मेदारी ये बनती है कि जब उन्होंने कहा था कि एक हफ्ते में सीटों की डिटेल्स आ जाएंगी, लास्ट डेट 16 जनवरी है, तो उनकी जिम्मेदारी ये भी बनती है कि वो इस पर फिर से न्यूज़ पब्लिश करें कि अब तक सीटें क्यों नहीं आई। यूनिवर्सिटी से जवाब मांगा जाए। छात्र परेशान हैं, लोग फ़ोन करते हैं, फ़ोन नहीं रिसीव किया जाता है एंड साथ ही साथ मेल वगैरह जो भी यहाँ पर दिया गया है ये आप देख सकते हैं। वो तो इंपॉर्टेंट नोट में ये जो आ, दिया गया है सारा कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल्स, ये सब कुछ भी काम नहीं करता है। यहाँ पर जो मेल दिया गया है मेल से कोई रिस्पॉन्स नहीं है। किसी भी नंबर पर कॉल करो कॉल उठती नहीं है। हमने अभी थोड़ी देर पहले भी ट्राई किया था कॉल करके। तो चीज़ें क्या है और जो लास्ट डेट की न्यूज़ थी वो दिखा देते हैं आपको। आप बने रहिएगा वीडियो में। आपको इलाहाबाद जो स्टेट यूनिवर्सिटी है रज्जू भैया, उसका भी एक नोटिफिकेशन दिखाएंगे जो हाल ही में आया हुआ है। और दोस्तों अगर आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लेना है पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम्स के, तो उसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हमने कुछ बुक भी सजेस्ट किया है अमेजोन से, अगर आपको वो लेना है तो एक बार चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर जाके रिव्यू वगैरह देख के आप ले लीजिएगा। और इससे थोड़ा बहुत कमीशन मिलता है हम लोगों को, इसीलिए हमने वहाँ पर दिया भी है और आपको भी वहाँ से लेने में कोई कठिनाई नहीं होगी, तो आप देख सकते हो। तो जैसे दोस्तों ये ऐसे बहुत सारे आर्टिकल छपे हुए थे, ये न्यूज़ एटीन डॉट कॉम का है। यहाँ पर छपा हुआ था कि 2021-22 सत्र के लिए पीएचडी हो गया था और 2022-23 के लिए 28 दिसंबर से पीएचडी प्रवेश के आवेदन शुरू हुए थे। और ये भी बताया गया था कि ऑफिशियल वेबसाइट पर जाइए, आप कर सकते हो। यहाँ पर मेंशन किया गया था 16 जनवरी तक करें अप्लाई, मतलब ध्यान दें कि उम्मीदवार 16 जनवरी तक एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन। ठीक है, मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इससे पहले विश्वविद्यालय के कुलसचिव ने सभी विभागों एवं कॉलेजों से पीएचडी सीटों की डिटेल्स मांगी थी। वहीं पिछले सत्र की प्रवेश प्रक्रिया में खाली रह गई सीटों को भी नए एडमिशन प्रक्रिया से जोड़ा जाएगा। कुल कितने सीटों पर प्रवेश होगा इसकी जानकारी एक सप्ताह के भीतर दी जाएगी। और जब ये आपने पब्लिश किया है कोई आर्टिकल एक सप्ताह के भीतर दी जाएगी, तो 28 दिसंबर से आज कितना तारीख हो गया, 13 जनवरी है 2023 और 16 जनवरी 2023 ही लास्ट डेट है, आज से 3 दिन शेष है इस आर्टिकल के अनुसार। और ऐसे ही बहुत सारे आर्टिकल आपको हिंदुस्तान, दैनिक जागरण वगैरह वगैरह में मिल जाएंगे।
तो अब फिर दोबारा किसी ने नहीं छापा कि अभी तक सीटें क्यों नहीं आई। और कोई भी अगर न्यूज़ मीडिया जो है वो इस पर संज्ञान नहीं ले रही है तो आपकी जिम्मेदारी क्या बनती है, आप चले जाइए ट्विटर पे। आप ट्विटर यूज़ करते हो, सभी लोग करते हो, लगभग लगभग जो नहीं करता है करना चाहिए, और ट्विटर पर ही आप अपनी आवाज़ उठा सकते हो। आप lucknow University की जो ट्विटर का हैंडल होगा या फिर पोर्टल होगा, कुछ भी होगा, आप उस पर जाइए और अपनी जो भी प्रॉब्लम है उसको शेयर कीजिए एंड टैग कीजिए। जो ये न्यूज़ रिपोर्टर हैं जिनकी जिम्मेदारी होती है कि आप फिर से पब्लिश करें और पूछें, वो खाली एक बार बता के शांत हो जाते हैं। तो ऐसे बहुत सारी प्रॉब्लम हम लोग जो फेस कर रहे हैं उसका यही समाधान है, जब आपको कहीं से जवाब ना मिले तो आप इस तरह के कृत्य कर और अपनी जो भी है यूनिटी आपको दिखानी चाहिए। अदरवाइज़ बहुत सारे लोग ऐसे ही एप्लीकेशन करके बैठ जाएंगे और बाद में सीटें कब आएंगी, लास्ट डेट हो सकता है आगे बढ़ेगी, लास्ट डेट जब आएगा नोटिफिकेशन हो सकता है बढ़ा दें लास्ट डेट, और हो सकता है सीटों की डिटेल्स भी दे दें, लेकिन जो समय पर बताई जानी चाहिए वो चीज़ें समय पर अगर नहीं आ रही हैं तो ये गलत है फिर, ठीक है ना। तो आप लोग ये कीजिएगा। अब जो PRSU मतलब जो यहाँ पर प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया यूनिवर्सिटी Allahabad state University है, उससे नोटिफिकेशन जो है उसको आपको अपडेट दे देते हैं। और ये जो आर्टिकल छपा है इसमें बताया गया कि JRF को देना होगा 100 नंबर का इंटरव्यू, UGC-NET और UGC-NET या जो अन्य PG ओनली अभ्यर्थी हैं उनको जो है यहाँ पर प्रवेश परीक्षा देनी होगी। JRF अभ्यर्थियों के लिए शोध की राह आसान होगी। प्रोफेसर राजेंद्र सिंह राज्य विश्वविद्यालय शैक्षणिक सत्र 2022-23 में PhD में प्रवेश के लिए अगले सप्ताह से नोटिफिकेशन जारी कर आवेदन लेने की तैयारी में है। JRF अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर शोध की राह आसान होगी। शैक्षणिक सत्र 22-23 के PhD प्रवेश के लिए अगले सप्ताह जो है नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। इस बार JRF अभ्यर्थियों को सिर्फ 100 नंबर का इंटरव्यू ही देना होगा। इंटरव्यू के आधार पर PhD में प्रवेश दिए जाएंगे। और जो कैंडिडेट सामान्य और जैसे कि नेट वाले हैं इनके लिए क्रेट आयोजित होगा, कंबाइंड रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है। और इसमें 70 नंबर की लिखित परीक्षा और 30 नंबर का इंटरव्यू के आधार पर इनका एडमिशन होगा। मेरिट लिखित परीक्षा और इंटरव्यू में मिले अंक के आधार पर तय होगी। अलग अलग विषयों के लिए कुल 132 शोध गाइड नियुक्त किए गए हैं। और इसमें जो PRSU एवं उसके एडेड एवं राजकीय जो कॉलेज हैं उसमें 264 सीटों के सापेक्ष PhD में प्रवेश होगा, मतलब सीटें 264 होंगी। इसमें कैंपस में 52 सीट होगी और कॉलेज जो होते हैं इसके एफिलिएटेड कॉलेज हैं उसमें 212 सीटों पर दाखिला होगा। ये कॉलेज आपके प्रतापगढ़ तक के भी होंगे, प्रतापगढ़ के कॉलेज होंगे, आपका यहाँ पर इलाहाबाद के कॉलेज होंगे। तो इस तरह से कॉलेजों को शामिल किया जाएगा। और ये जो पति हैं यहाँ के प्रोफेसर अखिलेश कुमार सिंह, इन्होंने बताया है कि अगले सप्ताह से नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। और कहाँ कहाँ सीटें हैं किस किस कॉलेज में वो देख लीजिए। तो पहला तो विश्वविद्यालय परिसर हो गया, ये आपका नैनी में है, ठीक है। जो इसका मेन कैंपस है बहुत ही सुंदर है, आप उसको जाएंगे वहाँ पर समझ लीजिए कि एकदम ऑक्सफोर्ड के जो दर्ज पे बना हुआ है तर्ज पे, वो सच में वहाँ पर बहुत अच्छा है। और फिर उसके बाद है हेमवती नंदन बहुगुणा राजकीय college Prayagraj, Kulbhaskar Ashram PG college Prayagraj and Bhavan मेहता कॉलेज कौशाम्बी, ठीक है। फिर है एक है आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर राजकीय महिला कॉलेज फतेहपुर, और एक है एमडीपीजी कॉलेज प्रतापगढ़, ठीक है। तो ये इतने कॉलेज हैं और इनके जो गाइड नियुक्त हुए हैं वो सब्जेक्ट कौन कौन से हैं, तो हिंदी, भूगोल, प्राचीन इतिहास, समाजशास्त्र, समाज कार्य, कॉमर्स, अर्थशास्त्र, दर्शन शास्त्र, राजनीति शास्त्र एवं संस्कृत विषय शामिल है, ठीक है। तो ये डिटेल्स थी lucknow University से और PRSU से। आपका जो भी आपकी क्वेरी होगी वो कमेंट सेक्शन में डालिएगा, नोटिफिकेशन जैसे यूनिवर्सिटी से आएगा यहाँ इलाहाबाद स्टेट से हम आपको वीडियो बना देंगे। एंड ये जो lucknow University है इसमें आप अपना जो है थोड़ा सा एक्टिव हो जाइए अगर आपको एडमिशन लेना है, और अगर आप पहले से आवेदन कर चुके हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। अदरवाइज आप लोग ट्विटर पर अगर जाएंगे, यूनिवर्सिटी से सवाल करेंगे तो कुछ ना कुछ जवाब जरूर मिलेगा। तीन दिन शेष है और अगर डेट बढ़ती है तो हम हमेशा तैयार हैं, देख रहे हैं, जैसे कुछ नोटिफिकेशन आएगा वीडियो लेके जरूर आएंगे, ठीक है। Thank you so much for watching.